Namasker Dosto, तो आप लोगों के लिए एक स्पेशल स्मार्टफोन का एक्सक्लूसिव वीडियो लेके आ चुका हूँ। फोन का नाम है iQOO Neo 8 Pro। मतलब ऑब्वियसली iQOO Neo 8 तो लॉन्च होगा, उसके बारे में कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं, लेकिन जो प्रो वाला स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है उसकी तरफ से ऑलमोस्ट सभी स्पेसिफिकेशन आ चुका है। तो इसलिए इस वीडियो में आपको इस iQOO Neo 8 Pro के बारे में सभी इंफॉर्मेशन दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त खबर। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पे नए हैं और ऐसी टेक रिलेटेड एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन हर बार सबसे पहले पाना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और नीचे जो बेल आइकॉन है उसे भी दबा देना, जिससे कि ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन हर बार आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहले तो हम बात करेंगे स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में। अभी स्क्रीन पे एक चीज देखिए, ये जो iQOO Neo series, इस सीरीज के अंदर पिछले 2-3 साल पे जितने सारे स्मार्टफोन लॉन्च हुआ था, कैमरा कटिंग को छोड़ के बाकी पीछे का जो कलर और सभी जो चीजें वो है एग्जैक्टली सेम। तो इसलिए हम एक्सपेक्ट करेंगे कि जो नया वाला iQOO Neo 8 Pro आने वाला है इसका भी जो डिजाइन एग्जैक्टली लास्ट बार के जैसा ही होगा, प्रोबेबली कैमरा कटिंग में थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा। इस फोन का थिकनेस होगा 8.8 मिलीमीटर और वेट होगा 198 ग्राम। और लास्ट बार की जैसे इसके भी पीछे आपको मिलेगा fully plastic back cover. Display के मामले में आपको इससे मिलेगा 6.78 inch 1.5K 120 hertz super AMOLED display, जिसके साथ 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, 1200 हर्ट्ज का instant touch sampling rate, 1500 nits का brightness, 20:9 aspect ratio, 92% screen to body ratio इसमें आपको मिलेगा। इसके अलावा इसके सर्टिफिकेशन में होगा HDR10+ का सर्टिफिकेशन और 1920 हर्ट्ज का PWM dimming rate. और लास्ट बार के जैसे इसके डिस्प्ले के प्रोटेक्शन में आपको मिलेगा स्कॉट सेंसेशन का ग्लास प्रोटेक्शन। मतलब जो भी हो प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसका जो डिस्प्ले वो काफी ज्यादा बढ़िया है। प्रोसेसर की अगर बात करें, इसमें आपको मिलेगा डायमेंसिटी 9200 प्लस वाला प्रोसेसर और ये एक्चुअली दुनिया का सबसे पहला फोन होगा जिसमें हमें ये जो प्रोसेसर देखने को मिलेगा। और इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है, बस आई बटन में देख सकते हैं। यहाँ पे 2-3 दिन पहले का gadget world का जो भी वीडियो है उसके अंदर आपको इस डायमेंसिटी 9200 प्लस के बारे में सारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। और इस प्रोसेसर का मेन हाईलाइट यही है कि ये एक्चुअली अभी एंड्रॉइड वर्ल्ड का सबसे ज्यादा पावरफुल प्रोसेसर है जिसका AnTuTu score है 13,50,000 से भी ज्यादा। और क्योंकि iQOO की तरफ से आने वाला स्मार्टफोन है, तो इसलिए इसमें आपको एक अच्छा खासा कूलिंग सिस्टम भी मिलेगा। कैमरे में आपको मिलेगा 58 और 2 का रियर कैमरा, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी। अभी इसका जो 50 मेगापिक्सल सेंसर वो कौन से ब्रांड की तरफ से होगा इसके बारे में कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं, बस अभी एक ही इंफॉर्मेशन मालूम चले कि इसका जो सेंसर साइज वो होगा 1 बाई 1.5 इंच का और इसके साथ OIS का ऑप्शन। ये जो स्मार्टफोन पिछले बार की जैसे आपको मल्टीपल रैम और स्टोरेज वेरिएंट पे मिलेगा, जैसे कि 8GB, 12GB, 16GB RAM variant, उसके साथ 256GB, 512GB storage variant पे मिलेगा।
रैम का क्वालिटी है LPDDR5X, memory पे आपको मिलेगा UFS 4.0 और उसके साथ कोई भी SD card का स्लॉट अवेलेबल नहीं है। बैटरी में आपको मिलेगा 5000 mAh battery, 120 वाट का चार्जर और कनेक्टिविटी USB Type-C। तो इसके बाद हम इसके कुछ बाकी चीज़ों की अगर बात करें तो आपको कैसे मिलेगा Android 13 out of the box, under display fingerprint sensor, कोई भी 3.5 जैक नहीं होगा और स्पीकर के मामले में आपको इसे मिलेगा डुअल स्टीरियो स्पीकर। तो जो सबसे मेन चीज़, ये जो फोन कब लॉन्च होने वाला है, तो देखिए अगले महीने 10 तारीख को Dimensity 9200 plus launch होने वाला है। तो प्रोबेबली उसके एक दो दिन के अंदर जो iQOO Neo 8 Pro officially launch हो जाएगा। और अगर मैं इसके Price के बारे में बात करें तो कहा जा रहा है कि इसका Price चाइना पे होगा 3000 युआन। मतलब जब स्मार्टफोन इंडिया पे आएगा, मतलब अगर इंडिया पे जो प्रो वाला एडिशन लॉन्च होता है तो इधर Price होना चाहिए 40 से 45,000 के अंदर। तो अभी ऐसे हर एक वीडियो के जैसे ये दोस्तों देखेंगे कि ये जो iQOO Neo 8 Pro, इसमें मुझे Price पॉइंट के हिसाब से क्या प्रोज या फिर कॉन्स लग रहा है। जो नंबर 1, पहली बात इसका जो डिस्प्ले का जो क्वालिटी, मतलब देखिए सुपर एमोलेड मिल रहा है, अच्छा खासा रिफ्रेश रेट है, सब कुछ ठीक है, लेकिन 40,000 रुपए के आसपास अगर कोई फोन लेंगे तो एटलीस्ट मॉडर्न ट्रेंड के हिसाब से डुअल कर्व डिस्प्ले या फिर E5 या फिर E6 super AMOLED होना चाहिए। लेकिन इसके डिस्प्ले में आपको ऐसा कोई फीचर हुआ कि नहीं, कोई कॉन्फर्म इंफॉर्मेशन नहीं है। प्रोसेसर डेफिनेटली नंबर 1, क्योंकि Dimensity 9200 plus। कैमरे की अगर बात करें, अगर इसमें Xiaomi वालों ने जो इस्तेमाल किया था प्रोबेबली सोनी IMX898 वाला सेंसर, मतलब सोनी का जो लेटेस्ट 50 मेगापिक्सल सेंसर, अगर वो वाला सेंसर होता है तो डेफिनेटली कैमरा बहुत ही बढ़िया होगा। लेकिन उस कैमरा का जो सेंसर साइज वो इस 1 by 1.5 inch से भी बेटर है, तो मतलब डेफिनेटली इसमें आपको फ्लैगशिप लेवल का जो कैमरा सेंसर वो आपको नहीं मिलेगा। इसके अलावा बैटरी, चार्जिंग सिस्टम, बाकी सब कुछ बाकी नॉर्मल ब्रांड के जैसा ही है। तो मतलब कह सकते हैं कि ये जो स्मार्टफोन आने वाला है इसका मेन सेलिंग पॉइंट होगा iQOO के हर एक फोन के जैसा सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस, क्योंकि Dimensity 9200 plus उसके साथ LPDDR5X और UFS 4.0 तीनों का कॉम्बिनेशन। तो यही रीजन की वजह से उस 40 से 45,000 रुपीज के अंदर ये जो स्मार्टफोन सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन होगा। तो अभी आप मुझे कमेंट जरूर बताना कि जब स्मार्टफोन इंडिया पे उस Price पॉइंट के आसपास लॉन्च होगा तो क्या आप इसे लेना चाहेंगे या फिर सेम Price पॉइंट में OnePlus या फिर किसी दूसरे ब्रांड की तरफ से एक ओवरऑल बेटर एक्सपीरियंस वाला फ्लैगशिप स्मार्टफोन लेना चाहेंगे। इसके बारे में मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.